एसमें के अधों स्टुन्स कैसे आप सर्थ है कि आप सर्थ ठीक हों जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा अमकादेश श्रीक चोंब आज हो दूख ऑदे और हम आज चोपे पुर्दु कवाइद के बारे में बढ़ेंगे कि हमें इस निकाद में पुर्दु कवाइद में कौन- तो सबसे पहले हम लिकाते शेशों को शुरू करते हैं यहां पर हमारे पास हैश 31 पर सबसे पहले काम जो जा रहा है वह है मस्मून बिचे आप सब जालते हैं कि मस्मून रवे सीकिस्टा की जाथी है कि हमें उन्मान दे जाता है जिसके बारे में हमें लिखना होता है कि उसकी हमारी जिन्देगी में क्या अहमी है, क्या अपादियत है, उसकी क्या पवाई है, क्या नुक्साना था तो यहां पर हमें जो और्मन दिया गया है वो बिजली है आप जानते हैं कि बिजली जो है वहाल जिन्देगी में हर काम के लिए नहाया ज़रूरी है कदीम जोड़ बिजली का तस्वर ना था मगर आज अगर बिजली ना हो तो निसाल जिन्देगी दरहम रहम हो जाती है ये काम आपके मौटर वर्क के सफ़र मंबर 131 और 21 पर मज़ूद है ये काम आपको नर्दबान में नहीं करना बनके कलर पेपर पर बिलाइंस लगा के खुशका दीखना है और इसे याद भी करना है और बिना दे के स्की मश्क्राइब इसके बाद हैश 32 की तरफ चले तो यहाँ पर हमारे पास एक नई मश्कार है जिसमें हमें हम्द और नाथ के बारे में पढ़ना है के हम्द और नाथ किसे के पर हैं यहाँ पर हम्द और नाथ जो है इसकी मश्क हमारे पास आपकी किताब के सफ़ा नंबर 29 पर मौशूद है सबसे पहले हम यह सबज़े के कि हम्द किसे कहते है हम्द ऐसी नज़म को कहते है कि जिसमें अल्ला काला की तारीफ पेहन की गए नाथ किसे कहते है नाथ ऐसी नज़म को कहते है कि जिसमें नभी गरुम सलिल्लाई अल्युवसल्म की तार्मी पर लिखी गए हमरे पास में जो मश्क आ रहे हैं कि किसी हम्द और नाथ के दो दो अशार लिखिए और शाय का नाथ ही पहरेद कीजिए यह मश्क आपके पास आपके मॉडर्ण वर्ट के सपानवर 121 121 पर मुझूद है कि जिसमें हम्द के दो अशार लिखे हुए हैं उच्छा गुल से यह में कि ए खुबरू तुझ में आई कहां से नजाखत की हुए याद में किसी हसता महिता है तू हस के बोला कि ए तारीव रगए इस इन अशार में लपाक की तारीफ बयान की गई है और इसके शायर अल्मावत के मुस्तिफा खासर है इसी तरह नाज के दो अशार जिसमें हमारे नभी पाक अल्माव लिखे हैं की जा रही है कि ए इश्च के नभी मेरे दिन में भी समझा मुझको भी मुहम्म्द से लिखे हैं का दिवाना बना जा प्यारक तेरे महफूब का जल्वा नजारा है इस नूरे मुझसम का असारा का नजारा है इनके शायर जो ही हो प्याजु दिन सहर बढ़ी है ये मौडरवर्ग की मदद से आप अपने नर्दबान में यहाँ पर अपने सफ़ा नमबर 29 परिश्मश को मुकमल करेंगे इसके बार आपका घर का काम जा रहा है कोई भी एक हम या ना दोनों में से कोई एक चीज आप कलर पेपर बर खुश्का दिखेगे इसके साथ साथ आपका अगला काम जो है वो है मिकादे पंजुम की मुकमल दोहाई आप तमाम मिकादे पंजुम की मुश्की दोहाई करेंगे